हेलो my dear student, स्वागत करता हूं मैं फिर से अपने यूट्यूब चैनल GCC ACADEMY में, जिसमें मैं आज थ्योरम लेकर के आ गया हूं, एकदम vvi theorem, जिसका नाम है पाइथागोरस प्रमेय। जी हाँ, पाइथागोरस प्रमेय थ्योरम जो है ना class 10th में 5 नंबर का थ्योरम पूछता है, एकदम वीवीआई है। 5 को थ्योरम पढ़ाएंगे पूरा क्लास में, जिसमें एकदम पांचों में से एक निश्चित है कि आ जाएगा, तो पांचों वीवीआई रहेगा, तो एकदम आप लोग जो है चटनी जैसा एकदम चट जाइएगा, ठीक है, थ्योरम को। चलिए आज जो है पाइथागोरस प्रमेय पढ़ाने वाले हैं, तो एकदम vvi theorem है। पाइथागोरस प्रमेय जो है ना एक मैथमेटिक्स का एक वैज्ञानिक थे भैया, तो उन्होंने क्या कहा, कहे है ना कि एक समकोण त्रिभुज है, तो उस समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग जो है अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होते हैं। तो ये होता है, अर्थात जो है जैसे फिगर जब बनाएंगे तो क्या करेंगे, देखिए ये समकोण त्रिभुज है, देखिए क्या करेंगे, एक त्रिभुज बनाएंगे ऐसे और ऐसे, देखिए ये हमारा एक राइट एंगल है, ठीक है ना, समकोण त्रिभुज, इसका नाम ए, इसका नाम बी और इसका नाम सी है। तो ये जो है समकोण त्रिभुज है। तो यही भैया कहे थे समकोण त्रिभुज में क्या कहे थे कि कर्ण का वर्ग, देखिए इसको कर्ण कहते हैं, और इसको लंब कहते हैं, और इसको आधार कहते हैं, इतना तो पता है ना। चलिए तो ये कर्ण, लंब और आधार, तो सबसे बड़ी भुजा ये होता है और उससे छोटी भुजा ये होता है, इससे छोटी भुजा ये होता है। तो इसी का वर्ग जो है कर्ण का स्क्वायर जो है अन्य दो भुजाओं के वर्गों को योगफल, मतलब अन्य दो भुजा ई वाला और ई वाला का स्क्वायर के बराबर होता है, तो यही सिद्ध करना है। जी हाँ, तो चलिए ये फिगर बना लिए समकोण त्रिभुज का। चलिए इसका नाम ए बी सी कर दिए। अब इसके बाद क्या काम करेंगे, देखिए बी से जो है ना ए सी पे एक लंब डालेंगे। देखिए बी जो है ना ए सी पे एक लंब डालेंगे, लंब डालने का मतलब देखिए ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके अब बस मिला देंगे, डैश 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 दे करके। तो देखिए ये जब डालेंगे तो ये 90 डिग्री बनेगा, तो 90 डिग्री कहने का मतलब अब इसका नाम देते हैं डी, कोई दिक्कत, ए बी सी डी, तो ये 90 डिग्री ये हो गया। तो देखिए इसमें दो दो को त्रिभुज और बन गया, एगो बन गया ए डी बी और दूसरा बी डी सी बन गया, है ना, ये बन गया। एगो बड़का त्रिभुज कौन है, ए बी सी। तो इसमें तीन तीन गो त्रिभुज बन गया। तो एक दा की काम करेंगे, जब प्रमाण जब लेंगे तो एक दा ले लेंगे ए डी बी में और एक दा फिर ए बी सी में, फिर दूसरा लेंगे फिर बी बी डी सी और फिर ए बी सी लेंगे ना। जब प्रूफ करेंगे जैसे जैसे लिखेंगे ना वैसे वैसे देखिए क्या लिखते हैं। चलिए तो सबसे पहले लिख लेंगे हल, हल लिखेंगे, हल थ्योरम जब भी रहेगा ना तो हल लिख लेंगे। अब हल के बाद जो है क्या करेंगे, दिया गया है, क्या दिया गया है लिखेंगे, दिया गया है, है कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें दिया गया है ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें बी कोण 90 डिग्री है, जिसमें, जिसमें कोण बी समकोण है, समकोण है, ठीक है। अर्थात यहां पे लिख देंगे अपना मन से थोड़ा सा, अर्थात एंगल बी बराबर 90 डिग्री है, ठीक है ना, इतना इतना है। तो अब क्या करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि क्या सिद्ध करना है, यही एसी का स्क्वायर, मतलब एसी का स्क्वायर बराबर अन्य दो भुजाओं ये वाला और ये वाला का वर्ग का स्क्वायर, मतलब स्क्वायर प्लस दे करके ए बी का स्क्वायर आ जोड़ ये वाला बी सी, तो बी सी का स्क्वायर, यही जो है तो सिद्ध करना है, यही सिद्ध करना है, इतना प्रूफ करना है, ठीक है ना। एकदम 5 नंबर का वीवीआई एकदम देखिएगा एकदम कैसे बनाते हैं, ठीक है, इसको आप लोग बस समझते जाइए खाली। तो चलिए अब क्या करेंगे, रचना। अब क्या कर लेंगे, अब रचना ले लेंगे। देखिए रचना क्या किए है, रचना देखिए बी से यही जो है बी जो है बी डी लंब डाल दिए किस पर, ए सी पे, तो उसी बात को लिखेंगे। रचना का मतलब क्या होता है, एक्स्ट्रा जो काम करते हैं ना उसी को रचना कहते हैं। तो लिखेंगे रचना। चलिए रचना क्या किए, बी डी, बी डी लंब देखिए ए सी पर डाला, डाल दिए। तो जब डाल दिए तो देखिए ये एगो ये त्रिभुज बन गया, एगो ये बन गया और एगो बड़का तो है ये है ए बी सी, है ना। चलिए अब क्या करेंगे, प्रमाण ले लेंगे, ठीक है ना। अब यहां लिख लेंगे प्रमाण। देखिएगा प्रमाण में क्या करेंगे, एक दांत त्रिभुज देखिएगा ए डी बी ले लेंगे और एक दांत ए बी सी, उसी बात को लिखेंगे प्रमाण त्रिभुज ए और डी बी तथा A D B, A D B तथा ए बी सी तथा त्रिभुज ए बी सी में। तो देखिए दोनों त्रिभुज ले लिए तो दोनों त्रिभुज क्या होगा, तो समरूप होगा। क्यों होगा समरूप, क्योंकि देखिए कोण जो है एंगल बी जो है एंगल डी के बराबर है, इसलिए दोनों जो है समरूप हो जाएगा। इसलिए यहां पे लिख देंगे डायरेक्टली, इसलिए त्रिभुज ए डी बी समरूप त्रिभुज कौन, ए बी सी। जब समरूप होता है तो पता है ना उसका भुजा जो है समानुपातिक विभाजित करता है, पढ़े थे थ्योरम में, है ना। जब समरूप होगा तो भुजा जो है समानुपातिक होगा। तो देखिएगा क्या हो जाएगा, ए डी बी में, ए डी बी में समानुपातिक डिवाइड करेगा तो देखिए ए डी बटा क्या हो जाएगा, ए डी बटा ए बी, तो इसी को लिखेंगे ए डी यानी कि ए डी बटा में ए बी, ए बी बराबर है तो बराबर। अब ए बी सी में देखिएगा, ए बी सी में क्या हो जाएगा, ए बी, ए बी लिखेंगे ए बी, अब बटा में देखिए ए बी बटा क्या हो जाएगा, ए सी, ये वाला भुजा इसके यानी कि ए सी हो जाएगा। अब देखिएगा यहाँ से क्या काम करेंगे, तिरछा गुणा करेंगे, क्रॉस मल्टीपल एस ए में एस ए में, तो देखिए क्या हो जाएगा, हो जाएगा हमारा ए, देखिएगा ए से डी में ए डी और देखिए ना ए सी गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए डी, ए डी गुना ए सी बराबर, देखिए ए से बी में गुना करेंगे तो क्या ए बी, ए बी गुना होगा तो ए बी स्क्वायर, मतलब ए बी स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। आप चाहते हैं तो क्या करते हैं, हम इसको भी गुना कर देते, ए, ए बी से ए बी गुना कर देते तो ए बी स्क्वायर पहले लिख देते हैं और ए, ए डी से ए सी में गुना करके उधर लिख देते हैं, बात एक ही है, एक ही होता, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि दो गुना तीन लिखिए बराबर छः होता है, आइया लिखिए कि तीन गुना दो लिखिए तो बराबर क्या छः ना होता, बतवा तो एक ही होता, बतवा इस सेम, ठीक है, कैसे लिखिए आपको सही होना चाहिए, बस तरीका सही होना चाहिए, तो ये हो गया। तो अब इसको क्या काम कर लेंगे, इसको समीकरण जो है फर्स्ट मान लेंगे, कोई दिक्कत, चलिए तो लिखेंगे समीकरण फर्स्ट, यहाँ देखिए। अब उसके बाद फिर काम, क्या काम करेंगे, फिर पुनः प्रमाण ले लेंगे। एक बार देखिएगा ए डी बी लिए और ए बी सी लिए, अब एक बार क्या काम करेंगे, बी डी सी ले लेंगे, एक बार फिर ए बी सी, बस देखिए लिखेंगे पुनः, यहां लिखेंगे पुनः, पुनः प्रमाण त्रिभुज, त्रिभुज देखिएगा कौन में लेंगे, बी डी सी, लिखेंगे बी डी सी तथा त्रिभुज किसमें, ए बी सी में, है ना, ए बी सी में। तो जब इसमें ले लिए तो देखिए ये दोनों भी, इन दोनों, ये दोनों त्रिभुज भी क्या हो जाएगा, तो समरूप हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि कोण से सेम है। देखिए एंगल जो है बी जो है डी के बराबर है, तो यह भी समरूप हो जाएगा, बस लिख देंगे अतः समरूप, यानी कि इसलिए त्रिभुज बी डी सी समरूप त्रिभुज ए बी सी। जब समरूप हो जाएगा दोनों तो पता है ना, तो फिर भुजा समानुपातिक विभाजित करता है, बस तो लिख दीजिए। अब यहाँ से क्या है, अब नीचे नहीं बुझा रहा होगा तो साइड में लिखते हैं, ठीक है। कॉपी पर आप लोग एकदम सजा सजा के लिखिएगा, ठीक है ना, नीचे की तरफ, नीचे जगह होगा आप लोगों को कॉपी में लिखते जाइएगा, ना होगा तो फिर अगला पन्ना में लिखिएगा। तो चलिए यहाँ से हम लिख देते हैं, यहाँ इधर देखिए तो जब तो देखिए बी डी सी में, देखिए बी डी सी में जब भुजा जब अनुपातिक होगा तो देखिए क्या हो जाएगा, सी डी, क्या हो जाएगा, सी डी, मतलब लिखेंगे इसलिए सी डी अब बटे में देखिए सी डी बटा क्या हो जाएगा, बी सी, क्या हो जाएगा, बी सी, अब बराबर उसके बाद ए बी सी में देखिएगा, देखिए ए बी सी है ना यहाँ पे, तो ए बी सी में क्या अनुपातिक करेगा, तो देखिएगा बी सी, बी सी लिखेंगे बी सी आप बट्टा में बी सी बट्टा में क्या हो जाएगा, तो ये ए सी, ये वाला ए सी, देखिए बी सी आनुपातिक ये ए सी, यहाँ ए सी बट्टा बी सी भी लिख सकते थे, ठीक है, ये तो क्या हो जाएगा बी सी, यहाँ हो जाएगा बी सी हो गया ना बी सी, अब बट्टा में ए सी यानी कि ए सी। अब देखिएगा यहाँ से क्या हो जाएगा, तिरछा गुणा करेंगे क्रॉस मल्टीपल, तो देखिए क्या हो जाएगा, सी सी डी से गुणा करेंगे ए सी में तो क्या हो जाएगा, यानी कि ए सी गुना सी डी अब बराबर, देखिए बी सी बी सी गुना होगा तो क्या हो जाएगा B C square, B C square. अब इसको की काम करेंगे, समीकरण सेकेंड मान लेंगे, समीकरण सेकेंड मान लेंगे। आ, उसके बाद देखिएगा सेकेंड मान लिए तो अब देखिए समीकरण एक और दो को संगत पक्षों को जोड़ने पर, तो लिखेंगे अब समीकरण एक एवं दो को संगत पक्षों को पक्षों को जोड़ने पर, तो देखिए संगत पक्ष का मतलब क्या कि इधर वाला इधर का इधर जोड़ देना है और उधर का उधर ही जोड़ देना है। तो देखिए समीकरण एक में देखिए इधर का यह है तो लिख देंगे इसको, यानी कि ए डी गुना में ए सी है और प्लस जोड़ने का मतलब क्या, प्लस आ इधर वाला दो वाला में पक्ष क्या है, पहला ये देखिए इधर का यह है, यह है ना, तो लिखेंगे ए सी गुना सी डी, ए सी गुना सी डी, अब बराबर इधर वाला पक्ष देखिए क्या है, ए बी स्क्वायर है ना, तो लिख देंगे ए बी स्क्वायर जोड़, आ इस दो में क्या है, बी सी स्क्वायर है, तो लिख देंगे बी सी स्क्वायर। अब देखिएगा यहाँ पे गौर से, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे क्या करना है, देखिए तो यहाँ ए डी है और इंटू ए सी है और plus A C into C D है। देखिएगा ए सी और ए सी दोनों में कॉमन है कि नहीं है, दोनों में एक समान है, तो इसको क्या करेंगे बाहर ले आएंगे, तो क्या हो जाएगा ए सी बाहर आ जाएगा, तो बचेगा क्या इसमें के ए डी बचेगा, ए डी अब प्लस, तो इसमें क्या क्या बचेगा, इसमें के सी डी, क्या बचेगा सी डी, उसके बाद घेर देंगे एस, अब बराबर इधर वाला तो जो का तो रहेगा, क्या जाएगा ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर। अब देखिएगा गौर से, ए सी का ए सी लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर या ए डी और प्लस सी डी, देखिए ए डी और प्लस सी डी मिलके कुछ समझ में आ रहा है, ए सी हो जाएगा, हो जाएगा ना। पिछले वीडियो में क्या पढ़ाए थे अथी वाला में, याद है एगो में देखिए जैसे कि मान लीजिए एक रेखा है ऐसे, इसका नाम ए है, इसका नाम बी है, अब बीच वाला का नाम ओ है। तो देखिए ए ओ और प्लस ओ बी मिलके ए बी होना जाता है, तो वही बात है। देखिए कि पूरा ई लंबाई है ए सी, ठीक है, तो कहने का मतलब ए डी और प्लस सी डी जोड़ेंगे तब ना ए सी होगा, तो वही है, तो लिख देंगे मतलब ए सी, क्योंकि इतना के बदले में इतना ए सी। चलिए अब बराबर इसको जो कहते हुए लिखेंगे, मतलब ए बी का स्क्वायर जोड़ बी सी का स्क्वायर। अब देखिएगा ए सी से ए सी में गुना होगा, क्या होगा, ए सी स्क्वायर हो जाएगा। अब बराबर इसको ऐसे लिख दीजिए जो कहते हो ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर। देखिए भैया यही ना प्रूफ करना था, देखिए तो यह कहाँ गया यह प्रूफ करना, यह देखिए ए सी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर, यही ना प्रूफ करना था, तो यही ना आ गया। देखिए तो ये आ गया, तब तो लिख देंगे अतः लास्ट में, अतः ए सी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर प्रूव्ड, यानी कि हिंदी में लिख दीजिएगा प्रमाणित हुआ, है ना, या सिद्ध हुआ, इंग्लिश में लिखिएगा प्रूव्ड। तो देखिए पाइथागोरस प्रमेय को ऐसे ही सिद्ध किया जाता है, कितना मजा आ गया, एकदम झक्का। देखिए इसको फिर से थोड़ा सा समझा देते हैं। सबसे पहले क्या करना है, एक त्रिभुज बना लेना है। अब त्रिभुज ए बी सी, और उसके बाद जो है ना बी से बी जो है ए सी पे एक लंब डाल देना। देखिए ये डॉट डॉट करके लंब डाल दिए, जिसका नाम क्या है बी डी। इतना कर दीजिएगा, फिगर बन गया ना, तो उसके बाद देखिए अपने बन जाएगा। उसके बाद देखिए दिया गया है, सबसे पहले लिख लेना है, दिया गया है ए बी सी एक समकोण त्रिभुज में, क्योंकि समकोण है त्रिभुज में ना प्रूव कर रहे हैं, समकोण त्रिभुज है जिसमें क्या है कोण बी समकोण है, ये वाला समकोण है, अर्थात यानी कि 90 डिग्री है ना, बी एंगल बी 90 डिग्री है। तो सिद्ध करना है ए सी स्क्वायर, मतलब ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर जोड़ बी सी का स्क्वायर, तो यही सिद्ध करना है। तो क्या करेंगे, रचना, रचना क्या की है, वही एक्स्ट्रा जो काम किए, देखिए बी डी जो है लंब डाल दी है किस पर, ए सी पे, तो वही बात को हम लिख दिए हैं। उसके बाद प्रमाण में देखिए, प्रमाण में त्रिभुज जो है, अब इसमें क्या क्या बन गया, देखो त्रिभुज ए डी बी बन गया और बी डी सी बन गया, बन गया ना। तो देखिए त्रिभुज ए डी बी एक बार ले लेंगे ए डी बी में और फिर ए बी सी में, मतलब ए बी सी में, तो ये ले लिए। अब दोनों क्या हो जाएगा, तो दोनों समरूप हो जाएगा, दोनों समरूप हो गया। जब दोनों समरूप हो जाएगा तो देखिएगा भुजा समानुपातिक होगा, तो क्या जाएगा ए बी डी में, देखिए ए डी अब बटा ए बी हो जाएगा, तो देखिए ए डी बटा ए बी हो गया, अब बराबर ए बी ए बी सी में देखिए ए बी सी में देखिए ए बी अब बटा ए सी हो जाएगा, तो यही ना ए सी हो गया। अब इसको क्या किया, तिरछा गुणा कर दिए है, तो तिरछा गुणा करेंगे इतना से इतना तो ये हो गया, इतना से इतना गुणा किया तो ये हो गया, समीकरण इसको वन मान लेंगे। अब उसके बाद फिर जो है पुनः प्रमाण ले लेंगे एक बार बी डी सी में, यानी कि बी डी सी में और ए बी सी में, तो वही लिख लिए है, देखिए है ना लिखा हुआ। उसके बाद फिर जब ये दोनों समरूप हो जाएगा, अब ये भी दोनों त्रिभुज जो है क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। तो जब समरूप हो जाएगा तो देखिए ये भुजा भी समानुपातिक होगा ना, तो देखिए क्या हो जाएगा सी डी, देखिए सी डी अब बटा में क्या हो जाएगा बी सी, देखिए इसका भुजा समानुपातिक ये हो जाएगा बी सी। अब उसके बाद फिर देखिएगा B C, B C A B C में देखिए बी सी के समानुपातिक कौन होगा, तो ए सी हो जाएगा। देखिए बी सी के समानुपातिक क्या है, ए सी, ये वाला, तो ये हो गया ए सी। अब देखिए तिरछा गुना कर दिए है, देखिए ए से गुना कीजिएगा तो ये हो जाएगा, इतना हो जाएगा। अब बी सी से गुना करेंगे बी सी में तो बी सी स्क्वायर, और समीकरण दो हो गया। अब क्या किए, दोनों को संगत पक्षों को जोड़ दिए। समी अब समीकरण एक एवं दो को संगत पक्षों को जोड़ने पर, तो संगत पक्षों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, समीकरण एक में यह है, इधर का यह है तो यह लिख दिए, और दूसरा में यह है तो इसको जोड़ दिए। अब बराबर क्या, इसमें के ए बी स्क्वायर और जोड़ बी सी स्क्वायर। देखिएगा इसमें ए सी और ए सी कॉमन है तो कॉमन निकाल लिए है, तो बचा क्या ए डी का ए डी और इसमें का सी डी बराबर ई वाला जो का त्यो। अब उसके बाद देखिए ए सी का ए सी, अब देखिए A D plus C D, देखिए A D plus A D और सी डी मिलके क्या होता है ए सी होता है, तो वह देखिए वही ना लिख दिए या ए सी है कि नहीं। चलिए उसके बाद जो है ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर ए सी, और उसका ए सी से ए सी में गुना की ए सी स्क्वायर बराबर प्रूफ हो गया ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर। यही ना प्रूफ करना था, यही प्रूफ करना था, यानी कि ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर हो गया, पांच नंबर मिल जाएगा। इस तरह से लिख दीजिएगा एग्जाम में, पांच नंबर एकदम बढ़िया से आ जाएगा, एक नंबर नहीं कटेगा। तो बस इसी तरह से हमारे वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए। मजा आ गया ना पढ़ने में, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।